राधे कृष्णा दोस्तों, welcome to cook with Abhilasha. यहाँ पर आपको वीडियो के साथ ऐसी टिप्स और ट्रिक्स मिलती रहेंगी जिससे आप जो भी रेसिपी बनाएँगे आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो ऐसी ही टिप्स और ट्रिक्स अगर आपको आगे भी चाहिए तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है, जिससे जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो फिर शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बर्फ़ी और इतनी ज़्यादा सॉफ्ट कि मुँह में जाते ही घुल जाएगी। ये देख सकते हैं ना आप कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बर्फ़ी बनी है और एकदम नए स्वाद के साथ बनाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आप कढ़ाई में मैंने बेसन लिया है। बेसन ये हाफ़ के जी है तो बेसन मैंने छान लिया है। बेसन का छानना बहुत ज़रूरी है, चाहे पैकेट का भी हो फिर भी आप छान कर ही लीजिएगा। अब गैस ऑन कर दिया, गैस का फ्लेम स्लो है और आप देख सकते हैं मैं घी डाल रही हूँ। तो टोटल मैंने इसमें छः टेबल स्पून घी डाल दिया है भरकर देसी घी। तो अभी हम इसमें घी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, अभी हम इसमें घी इतना ही डालेंगे। और अब हमें स्लो फ्लेम पर इसे अच्छे से भूनना है चारों तरफ से चलाते हुए। बेसन या आटा जब भी भुने आप तो उसे नीचे से चलाते हुए भूने फ्रेंड्स, कढ़ाई में नीचे तक जो तला है वहाँ तक हमारी करछी पहुँचनी चाहिए। जो ऊपर ऊपर से हम बेसन भूनते हैं ना, नीचे तक पूरा नहीं भूनते हैं तो फिर वो बेसन हमारा अच्छे से नहीं भुनता है या फिर आटा जो भी आप भून रहे हो तो चारों तरफ से चलाते हुए नीचे से अच्छे से चलाते हुए हमें इसे भूनना है। और फ्लेम बिल्कुल हमें स्लो ही रखना है जब तक हमारा बेसन भुन न जाए। तो अभी हमें वेट करना है, जब ये आधे से ज़्यादा भुन जाएगा उसके बाद हम इसमें घी डालेंगे। और तो इस तरीके से चलाते हुए आप भूनिएगा। एक दो सेकंड के लिए आप हाथ रोक सकते हैं, थक जाए हाथ, लेकिन बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं रोकना है। तो देख सकते हैं आप आधे से ज़्यादा बेसन हमारा भुन चुका है। कलर देखकर ही आपको पता लग रहा होगा और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। जब भी बेसन या आटा जब भी भुनता है ना, और बेसन की खुशबू तो एकदम अलग ही होती है, पूरा घर महक जाता है। इस समय मेरी पूरी किचन में खुशबू आ रही है बेसन की। तो ये आधे से ज़्यादा बेसन हमारा भुन चुका है और अब हमने इसमें दो टेबल स्पून घी भरकर और डाल दिया है देसी घी। तो ये जो घर में खाने वाली स्पून होती है ना फ्रेंड्स, अब बहुत ज़्यादा छोटी है आपके घर में तो मैं नहीं कह सकती हूँ, नॉर्मली स्पून जो होती है उसे हमें भरकर घी डालना है। तो अभी टोटल मैंने छः पहले डाला था और दो अभी डाला है, तो आठ हो गया। तो अभी हम देखते हैं इसमें थोड़ी सी ज़रूरत हमें लग रही है कि इसमें घी और डालना पड़ेगा, तो अभी हम इसमें घी और डालेंगे। तो इस तरीके से आप चलाते हुए बहुत ही अच्छे से बेसन को भून लीजिएगा। बेसन कच्चा बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। जब बेसन में कच्चापन रह जाता है ना, फिर बर्फ़ी खाने में स्वादिष्ट नहीं लगती है और वो हमारी जो जीभ है ना उससे चिपकती है। तो दो टेबल स्पून अब मैंने और डाल दिया है, टोटल हो गया दस टेबल स्पून। तो दस या ग्यारह, इससे ज़्यादा आप मत डालिएगा। हाफ के जी का ये परफेक्ट माप है जो मैं आपको बता रही हूँ। अब बेसन में अच्छे से घी पहुँच गया है, बस इससे ज़्यादा घी नहीं डालना है। तो अब इसे बस हमें जल्दी जल्दी चलाते हुए भूनना है। इस टाइम पर हाथ को आपको थोड़ा सा फास्ट रखना है।
और जैसे जैसे ये घी इसमें जाएगा तो बेसन नीचे से कढ़ाई छोड़ने लगता है। तो ये देख सकते हैं, अभी तो बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और कलर भी देखिएगा आप कितना ज़्यादा चेंज हो गया है। तो बेसन बहुत अच्छे से हमारा भुन चुका है, इतना ही हमें बेसन को भूनना है। और जब बेसन अच्छे से भुन जाता है और घी एकदम परफेक्ट रहता है ना तो फिर बर्फ़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। तो बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बेसन भी लगभग हमारा भुनकर तैयार हो चुका है और हाथों की बहुत अच्छी एक्सरसाइज हो जाती है बेसन भुनने में फ्रेंड्स। आज मेरे हाथ में अच्छा खासा पेन हो रहा है बेसन भूनने से और खाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। जब बेसन की बर्फ़ी आप बना लेना तो घर में खाने वाले बिल्कुल भी टाइम नहीं लगाएँगे इसे खाने में। तो चलिए अब इसे बड़ी सी प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मैंने बड़ी सी थाली में निकाल लिया है फ्रेंड्स और नीचे एक बाउल रख लिया है बड़ा सा, जिसे मैं अगर डायरेक्टली इसे नीचे रखूँगी तो ये प्लास्टिक है जो जल जाएगी। तो अब देख सकते हैं आप ये हल्का गर्म है। जब ये हल्का गर्म होना उसी टाइम पर हमें इसमें जो भी बूरा वगैरह है वो इसमें मिलाना है। तो इसको मैंने हटा दिया है। अब नीचे मैं रख लूँगी पेपर। अब पेपर मैंने इसीलिए रखा है, अगर हम इसमें कुछ भी मिलाएँगे फैलेगा तो पेपर पे ही आएगा, तो इसीलिए मैंने न्यूज़पेपर लगा लिया है। तो अभी ये हल्का गर्म है, जब बहुत हल्का गर्म रह जाए ना उसी टाइम पर इसमें हमें सारी चीज़ें मिलानी है। तो अब हम इसमें मिला रहे हैं करीबन 100 ग्राम के करीबन ये खोआ है। जैसा कि मैंने वीडियो में आपसे कहा था शुरू में कि हम एकदम नए स्वाद के साथ बनाएँगे, तो इसमें आज हम खोए का यूज़ कर रहे हैं। खोया डाल के जो बर्फ़ी है ना बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी और एकदम खोआ बहुत सॉफ्ट है। फ्रिज में अगर रखा है तो थोड़ी देर पहले निकाल के भून लीजिएगा। मैंने फ्रिज से करीबन दो घंटे पहले निकाल दिया था तो एकदम सॉफ्ट है। और अब इसमें मैंने डाल दिया है बूरा, करीबन ये 200 ग्राम के करीबन बूरा है। परफेक्ट रहता है, इतना मीठा काफ़ी है। अगर आप कम खाते हैं तो थोड़ा कम डाल लीजिएगा। तो मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा थोड़ा बहुत कर सकते हैं। तो अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे सारी चीज़ों को। अगर आपको इसमें इलायची का फ्लेवर पसंद है फ्रेंड्स तो डाल सकते हैं, या ड्राई फ्रूट्स। मुझे besan ki barfi में कोई भी ड्राई फ्रूट्स पसंद नहीं है। इसका जो टेस्ट है ऑलरेडी इतना अच्छा होता है कि इसमें ड्राई फ्रूट्स की मुझे ज़रूरत ही नहीं लगती है। तो मैं हाथ से इसे मिला रही हूँ, इसे मैं रख दूँगी, हाथ से अच्छे से मिलेगा। और ये भी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि बेसन हल्का गर्म हो तभी इसमें हमें सारी चीज़ें मिलानी है। अगर आपने बेसन ठंडा कर दिया और उसके बाद अगर इसमें ये बूरा और खोआ मिलाया तो फिर बर्फ़ी आपकी बनेगी नहीं। तो हल्का गर्म हो उसी टाइम पर। तो अभी हाथों में थोड़ा लग रहा है मेरे, लेकिन मुझे थोड़ा प्रैक्टिस है। आप हाथ से नहीं कर पाएंगे कोई बात नहीं है, आप कोई बड़ा सा चम्मच ले लीजिए, उससे मिला लीजिए। तो ये बहुत ही अच्छे से हमें मिला लेना है सारी चीज़ों को।
और ये बेसन की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बर्फ़ी हमारी बनकर तैयार हो जाएगी। तो काफ़ी अच्छे से मैंने इसे मिला लिया है। अब दूसरी प्लेट में मैंने नीचे घी लगाया है फ्रेंड्स, तो घी वाली जो प्लेट है उसमें मैं इसे ट्रांसफ़र कर दूँगी। तो ये तो बिल्कुल जमने वाली कंसिस्टेंसी पर है ही, बस इसे पाँच दस मिनट के लिए ही रखना है हमें और ये जमकर तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं। तो हाथ से मैं थोड़ा जल्दी कर दे रही हूँ, जल्दी हो जाएगा। इसके बाद देख रही हूँ स्पैचुला से कर देते हैं। और स्पैचुला में आपको घी लगाने की वैसे ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप चाहें तो हल्का घी लगा सकते हैं और इसे इस तरीके से प्रेस कर दीजिए। तो आप किसी जो आपके पास अगर कोई कंटेनर है उसमें भी जमा सकते हैं। मैं तो ये बड़ी सी प्लेट ले ली है तो इसी में मैंने जमा दी है बर्फ़ी को। तो इस टाइप से ये देखिए चारों तरफ से हम इसे इक्वल कर लेंगे और एक शेप इसे दे देंगे। तो थोड़ा सा हल्का सा घी मैंने लगाया है स्पैचुला पे, जिससे ये थोड़ा सा एक जैसा हो जाए। तो इस तरीके से आप कर लीजिएगा तो ये एकदम परफेक्ट बर्फ़ी बनकर हमारी तैयार होगी। बिल्कुल बढ़िया तरीके से ये देखिए ये जम सी ही गई है, बस इसे हम 10 मिनट के लिए रखेंगे। तो चारों साइड से मैंने बढ़िया तरीके से ये कर दिया है, ये देख सकते हैं आप। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए रख देते हैं। तो करीबन 10 से 15 मिनट ही मैंने इसे रखा था। जैसा मैं आपसे कह रही थी कि ऑलरेडी जब हम इसमें सब मिला रहे थे तो ये जमने वाली कंसिस्टेंसी पर ही था। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये कट रही है। तो चारों साइड से पहले तो हम निकाल लेंगे इसे। तो चारों कॉर्नर मैंने काट लिए हैं। तो अब हम पीसेस इसके कर लेते हैं। तो जैसे पीसेस आपको चाहिए छोटे बड़े वैसे आप कर सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बर्फ़ी बनी है और जब आप इसमें थोड़ा सा खोया मिलाएंगे ना तो उसका टेस्ट एकदम से अलग हो जाएगा बर्फ़ी का। अब देख सकते हैं आधा केजी हमने बेसन भूना था और बर्फ़ी कितनी बनकर हमारी तैयार हुई है। तो जैसा मैं आपसे कह रही थी ना, बनाने में ऐसे बहुत टाइम लगता है लेकिन खाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। मेरे घर में सब वेट कर रहे हैं कि कब मम्मी की वीडियो फिनिश होगी और कब हम बर्फ़ी खाएँ। तो चलिए जल्दी से काट लेती हूँ मैं इसे और इसे प्लेट में हम लगा लेंगे इसे। और ये देखिए आप कितनी ज़्यादा बढ़िया बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है, एकदम मार्केट स्टाइल बर्फ़ी बनी है हमारी। तो मैंने ये प्लेट बर्फ़ी प्लेट में लगा ली है और आप देख सकते हैं इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा पिस्ता लगा दिया है, जिसे देखने में थोड़ा सा अच्छी लगेगी लुकिंग वाइज। तो आप चाहें तो ऐसे भी इसे रख सकते हैं, प्लेन भी besan ki barfi बहुत अच्छी लगती है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। I hope आपको पसंद आई होगी। तो अगर आपको पसंद आई है तो आप सभी लोगों से हाथ जोड़ के मेरा निवेदन है फ्रेंड्स, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में वीडियो शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट रेसिपी में फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और ये देखिए एक बर्फ़ी मैं आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ, कितना ज़बरदस्त टेक्सचर है इसका। तो thank you for watching.